मेरा नाम सुरेश चंद्र अग्रवाल, मेरी उम्र अभी 67 साल की है। मैं मध्य प्रदेश होशंगाबाद शहर से आया हूँ। 7 साल पहले मुझे ऐसा मालूम पड़ा कि लीवर में प्रॉब्लम होता था, खट्टी डकारें आती थी, ये सब होता था। डॉक्टर को दिखाया, मुंह से खून आने लग गया था। वहीं होशंगाबाद में डॉक्टर को दिखाया, फिर भोपाल बड़ी सिटी में दिखाया, उसके बाद दिल्ली गंगवाल हॉस्पिटल में दिखाया। वहाँ उन्होंने बताया कि तुम्हारा लीवर ख़राब हो गया, सिरोसिस हो गया है लीवर में। जबकि मैं जानता भी नहीं था कि सिरोसिस क्या चीज़ होती है, लेकिन उन्होंने बताया कि ये लीवर से संबंधित है, अभी दवाओं से ठीक हो जाओगे, ऐसा उस टाइम पर उन्होंने स्टेज बताया था। अभी 4-5 साल दवाएं तो करता रहा मैं, लेकिन परहेज बराबर नहीं करता रहा जैसा उन्होंने बताया था, जिसकी वजह से मेरा रोग बढ़ता चला गया। और पिछले 2 साल पहले, यानी पिछले 3 साल पहले से मुझे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होने लगा। फिर तो मैं जीवन से निराश हो गया। मुझे लगा कि अब तो कुछ हो भी नहीं सकता है। डॉक्टर बोला कि अब तो ट्रांसप्लांट ही एक उपचार बचा है, दूसरा कोई अदर मिल हो नहीं सकता। ठीक, तो अभी मिलने का प्रॉब्लम था। उस टाइम पे दिल्ली में मैं 6 महीने रहा, वहाँ कोई मेरा ट्रांसप्लांट हो नहीं पाया क्योंकि कोई डोनेशन नहीं मिल रहा था। फिर मैं वहाँ से सोच के कि अब तो मिलेगा नहीं, वापस आ गया, होशंगाबाद वापस आ गया। वहाँ एक यहाँ हैदराबाद की रहने वाली एक हमारी फ्रेंड की बिटिया थी गुप्ता, उसने यहाँ कांटेक्ट करके बताया कि नहीं नहीं, हैदराबाद में बहुत अच्छा इलाज हो जाएगा, हमारे डॉक्टर पहचान के हैं। उन्होंने यहाँ पे मैडम पद्मावती जी से कांटेक्ट किया, तो इन्होंने बताया कि यहाँ डॉक्टर से फिर बात करवाया। तो ऐसा करके मुझे बताया कि 5000 रुपये रजिस्ट्रेशन का लगेगा, चाचा जी आप मेरे साथ चलो हैदराबाद में। वहाँ उन्होंने रजिस्ट्रेशन भी करवा लिया यहाँ आके, और फिर मेरे को जांच के लिए बुलवा लिया। मैं हॉस्पिटल, KIMS Hospitals में मैं जांच करवाने आया, जहाँ देख के डॉक्टर प्रभु सर और डॉक्टर शरद रेड्डी, इन्होंने मेरे को जांच करके बताया कि अभी तुम ठीक तो हो, ये ट्रांसप्लांट तो हो सकता है, मगर मिलेगा तब तक वेट करिए आप, जब भी मिलेगा तो हम आपको इन्फॉर्म करेंगे। मैं वापस होशंगाबाद चला गया। एक दिन उन्होंने जैसे ही इन्फॉर्म किया रात को कि अभी लीवर मिल गया है, यहीं हॉस्पिटल का एक पेशेंट है, वो देना चाहता है। जैसे ही इन्फॉर्मेशन पहुंचा तो हम तुरंत फ्लाइट से हॉस्पिटल आ गए, KIMS hospital आ गए। यहाँ इन्होंने आते से बहुत सीरियसली जल्दी से लेके और ऑपरेशन करना शुरू कर दिया, जिसके बाद ऑपरेशन के बाद बहुत अच्छा ट्रीटमेंट मिला और करीब एक महीना सवा महीना यहाँ रहे। और फिर यहाँ पे उन्होंने बताया 1.5-2 महीने और रहना पड़ेगा हैदराबाद में कहीं रूम लेके, तो वैसा भी रहे। वो सब जैसा डॉक्टर ने हमको गाइड किया वैसा वैसा मैंने सब किया, लेकिन अब बहुत अच्छा फील करता हूँ। और अब तो 2 साल हो गया पूरा, 2 साल में बहुत अच्छा ट्रीटमेंट मिला और बहुत अच्छा फीलिंग कर रहा हूँ मैं। अब कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं अपना पूरा बिजनेस कर लेता हूँ, सब जगह जाता फिरता रहता हूँ और परहेज भी कोई ज़्यादा नहीं रहता, नॉर्मल रहता है जो कर, और वॉकिंग करता रहता हूँ। बस इस सबसे मैं बिल्कुल बढ़िया हूँ। डॉक्टर बहुत अच्छी तरह से देखते हैं, जब भी मैं 3-3 महीने में जांच करवाने आता रहता हूँ, पूरा प्रॉपर वे में सब लोग मेरे को लेते हैं, गाइड करते हैं, ट्रीटमेंट देते हैं, जैसा वो ट्रीटमेंट बताते हैं वैसी वैसी मैं दवाएं लेता रहता हूँ। हाँ, जब भी मैं यहाँ हॉस्पिटल में एडमिट रहा, पूरे स्टाफ का, नर्स से लेके वार्ड बॉय का, नर्स का, डॉक्टर का, एवरीबडी, हर किसी का यहाँ पे बहुत अच्छा कोऑपरेशन रहा। सब मुझे पूरा सहयोग करते रहे, बिल्कुल मुझे ऐसा घर जैसा ट्रीटमेंट मिला। मैं अपना सारा दुख भूल गया इनके उसमें। Thank you.